हेलो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके फट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एडमिशन से रिलेटेड हो, आपके कॉलेज की सीट से रिलेटेड हो, कॉलेज के फीस से रिलेटेड हो, एंट्रेंस से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा जैसा भी तक मैं रखता आया हूँ आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। और अभी की जो वीडियो है, जैसे कि पिछले मैंने कई सारी वीडियो में मैंने आपको कहा था, जो हरियाणा के किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर एडमिशन रिलेटेड कोई अपडेट होगा या फिर वो एंट्रेंस रिलेटेड हो तो मैं आप सभी स्टूडेंट तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। उसी अकॉर्डिंग अभी की जो वीडियो है, जिन भी स्टूडेंट को DCRUST Murthal से आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, जो अगर आप लोग यहाँ का एंट्रेंस क्लियर कर सकते हो तो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करिएगा, क्योंकि DCRUST Murthal में प्लेसमेंट जो है बेटा as compare to other university यहाँ पे काफ़ी अच्छा देखा गया है। या आप बीसीए की बात करो, या आप एमटेक की बात करो, या बीटेक की बात कर लो, या किसी भी ब्रांच की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ एंट्रेंस जो है काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। अब आज का जो अपडेट है मैं आपको बता दूं, और आपने जो भी प्रोस्पेक्टस देखा होगा वो सिर्फ जो है आपके तीन कोर्सेज के लिए, एक पीजी के लिए, एक डबल डिग्री के लिए और एक सर ने बताया बीसीए के लिए। अगर आपको इन तीनों में किसी भी कोर्सेज में एडमिशन लेना है, जैसे पीजी में बहुत सारे कोर्सेज, एमटेक हो गया, एमटेक में भी कई सारे ब्रांचेज है, एमबीए हो गए और बहुत सारे ब्रांचेज है जिसमें अगर आपको एडमिशन लेना है, या हम बीसीए की बात कर ले, काफ़ी सारे बच्चों के मेरे पास मैसेज आते थे, सर मुझे बीसीए में एडमिशन लेना है, क्या यहाँ एंट्रेंस देना होगा। और अगर आप डबल कोई भी डिग्री करना चाहते हो तो इस तीनों से रिलेटेड जो है DCRUST Murthal ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जो है इनसे रिलेटेड प्रोस्पेक्टस जारी कर दिया है। तो इसी से रिलेटेड मैंने आप लोगों के लिए वीडियो लाया है। जैसे कि कई स्टूडेंट के मन में होगा जो सर यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है कब से हम अप्लाई करेंगे और कब इसका लास्ट डेट है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप इन तीनों कोर्स में किसी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपका जो ऑनलाइन फॉर्म जो है वो 22 मई से लेके 20 जून 2024 तक चलेगा। मतलब आपने क्या समझा, जो 22 जून से 22 मई से लेके 20 जून के बीच में आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है जो आप अपना फॉर्म यहाँ पे फिलअप कर लीजिएगा। और मैंने शुरुआत के ही वीडियो में आप लोगों को बताया था, जो अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी की बात कर लो, आप वाई एम सी फरीदा की बात की बात कर लो, आप DCRUST Murthal की बात कर लो, आप एम डी यू की बात कर लो, आप के यू के की बात कर लो, आप जी जे यू की बात कर लो, अगर आपको इनके ऑफ कैंपस में एडमिशन लेना है बीटेक और बी फार्मा को छोड़ के, और बी फार्मा में अगर आपको फोर्थ ईयर में एडमिशन लेना है तो आपको यहाँ पे एंट्रेंस देना होगा। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे बीटेक थ्री इयर्स का करना है, जैसे या आप मान लो कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे बीटेक चार साल का करना है आफ्टर ट्वेल्थ, तो यहाँ पे आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं देना। इसके लिए आपको स्पेशल एक फॉर्म भरना पड़ता है एच एस टी एस की तरफ से, उससे रिलेटेड भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो लाऊंगा। और उसके अलावा जितने भी कोर्सेज है, और अगर आप यूनिवर्सिटी के कैंपस से करना चाह रहे हो तो 99% कोर्सेज में आपको एडमिशन लेने के लिए एंट्रेंस देना होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा।
अब कई बच्चों के मन में है सर हमने ऑनलाइन फॉर्म तो अप्लाई कर दिया, अब बताइए एडमिट कार्ड कब आएगा। देखिए सबसे पहले जो अगर आप DCRUST Murthal में एडमिशन लेना चाहते हो तो सबसे पहले आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भरिएगा। ऑनलाइन फॉर्म जब आपका फिलअप हो जाएगा तो एक डेट में आपका एडमिट कार्ड आएगा। तो एडमिट कार्ड का डेट इन्होंने 24 जून 2024 रखा है। मान लीजिए अगर 24 जून को नहीं तो 25 जून को कंफर्म है आपका एडमिट कार्ड आ ही जाएगा इन तीनों कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए। अगर मान लो आपने फॉर्म अप्लाई कर लिया, आपका एडमिट कार्ड आ गया, उसके बाद कई बच्चों के मन में कंफ्यूजन होगा जो सर एंट्रेंस डेट क्या है। देखिए DCRUST Murthal ने आपका एंट्रेंस डेट भी बिल्कुल क्लियर कर दिया है। 27, 28, 29 इन तीनों डेट को जून में आप लोगों के एंट्रेंस होंगे। और कई बच्चों के मन में है जो सर मान लो मुझे बीसीए में एडमिशन लेना है तब कब होगा, डबल में लेना है तब कब होगा, या पीजी के किसी भी कोर्स में लेना है तब वो बेटा आपको क्या है एडमिट कार्ड के ऊपर देखने को मिल जाएगा। जो एडमिट कार्ड आपका 24 जून को आएगा उसी एडमिट कार्ड पे इन तीनों डेट में से किसी एक डेट को आपका एंट्रेंस और टाइमिंग सारा कुछ गिवन होगा कहाँ। और ये जितने भी एंट्रेंस है ये इनको ऑफ कैंपस कॉलेज में ही होंगे, इनके यूनिवर्सिटी में ही होंगे, इस बात का भी ध्यान रखना। फिर रही बात सर अगर मान लो हमने एडमिट कार्ड देके एंट्रेंस दे आए तो एंट्रेंस का रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए बेटा अगर आप लोग एंट्रेंस दे देते हो तो एंट्रेंस का रिजल्ट का जो डेट है इन्होंने 2 जुलाई 2024 रखा है। अगर मान लो 2 जुलाई को नहीं तो 3 जुलाई को कंफर्म है आप सभी स्टूडेंट के जो रिजल्ट है, जैसे आपका मेरिट भी और साथ साथ सर ने बताया रिजल्ट भी आप लोगों का 2 जुलाई 2024 को आ जाएगा। अब मान लो कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो फॉर्म अप्लाई करेंगे जिनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा होगा, जो बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करेंगे। तो अगर आप सही मार्क्स स्कोर करते हो तो आपके लिए तीन ऑप्शन है काउंसलिंग के लिए, first counselling, second counselling, third counselling. और अगर यूनिवर्सिटी में इन तीनों काउंसलिंग के बाद भी कोई कॉल सीट बच जाता है तो फिर ये नोटिफिकेशन देंगे फोर्थ फिफ्थ काउंसलिंग में भी, याद रखना। तो फर्स्ट काउंसलिंग का डेट उन्होंने 5-7 के बाद रखा है। 5-7 से लेके आप ऐसे मानिए 8 के बीच में आप लोग जो है अपना फर्स्ट काउंसलिंग करवा सकते हो, लेकिन फर्स्ट डे ही काउंसलिंग करवाने जाना, मतलब 5-7 को आप लोग कॉलेज पहुंच जाइएगा। फर्स्ट ऑफलाइन काउंसलिंग के बाद आपका सेकंड काउंसलिंग होगा जिसका डेट इन्होंने 12-7 से लेके ऐसे मान लीजिए 14-15 तक रखा है। लेकिन आपसे मैं यही कहूँगा जो अगर आपका फर्स्ट काउंसलिंग में नाम नहीं आता है तो आप 12 तारीख को पहुंच जाइएगा। अब कई बच्चों के मन में होगा जो सर अगर 22 सेकंड काउंसलिंग में नहीं होता है तो फिर आपके लिए थर्ड काउंसलिंग रखा गया है जिसका डेट 22/7/2024 है। तो ये आपके तीनों काउंसलिंग रहे। सबसे पहले आप फॉर्म अप्लाई करिएगा 22/5 से लेके 20 जून तक, आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करिएगा 24 जून को, आपका एंट्रेंस होगा 27, 28, 29 इन तीनों में किसी एक दिन, रिजल्ट आपका आ जाएगा 2 जुलाई को। सारे बच्चों का बता रहा हूं इन तीनों में से। उसके बाद फर्स्ट काउंसलिंग का डेट ये रहा, सेकंड काउंसलिंग का ये है, थर्ड काउंसलिंग का ये है। अब कई स्टूडेंट के मन में एक क्वेश्चन होगा जिनकी बात हम कर रहे हैं एंट्रेंस सिलेबस को लेके, तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, यूनिवर्सिटी का लिंक है वो, उसी लिंक पे आप क्लिक करके सबसे पहले तो अपना सारा कुछ, जैसे सर सिलेबस क्या है, कब एग्जाम होगा, ये सारा कुछ, और साथ साथ आप अपना ऑनलाइन जो है फॉर्म भी फिलअप कर सकते हो। लेकिन अभी जो है इन्होंने यूजी रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दिया है। जब भी आपका अंडर ग्रेजुएट कोर्स का कोई इंफॉर्मेशन आएगा वो भी मैं आप लोगों को रखूंगा। लेकिन अभी अगर इन तीनों कोर्स में आप किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप सभी स्टूडेंट उस लिंक पे क्लिक करके आप लोगों को जितना देखना है, सर चार्जेस क्या है, चार्जेस तो हज़ार रुपये, अगर कोई आप हरियाणा से हो, हरियाणा में आपका कोई अगर कैटेगरी है तो उसमें ढाई सौ लगना है, लेकिन अगर आप जनरल या अदर स्टेट से अप्लाई करते हो तो आपके लिए हज़ार रुपये चार्जेस रखा गया फॉर्म अप्लाई फीस। यही सारा अपडेट है, इसलिए मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो आने वाले हर यूनिवर्सिटी के लिए आप लोग Civil World को फॉलो करते रहिए ताकि कोई भी अपडेट आपसे रह ना जाए। तो मिलते हैं next video, next update, next pattern के साथ। जो भी अपडेट होगा मैं सभी स्टूडेंट तक रखने की कोशिश करूंगा। Bye all of you, I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे।